आज हम बसंतीकरण या कह सकते हैं वर्नलाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे। बसंतीकरण क्या होता है? जल में भीगे हुए बीजों, अंकुरित बीजों अथवा नवोद्भित पादपों सीडलिंग को निम्न ताप उपचार दिए जाने पर पुष्पन के समय को कम करने की विधि को ही बसंतीकरण कहते हैं। शीत उपचार से पुष्प उत्पन्न करने अथवा पुष्पन को त्वरित करने की क्षमता को ही वसंतीकरण कहते हैं। लिसिंको ने जारोविजिनेशन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग इस क्रिया के लिए किया। यह एक लैटिन शब्द है जिसका अर्थ होता है बसंतीकरण। किल्पपार्ट ने गेहूं की दो प्रजाति शीत गेहूं तथा बसंत गेहूं पर कार्य करने हेतु पुष्पन के लिए कम तापमान की आवश्यकता बताई। गेहूं की शीत प्रजाति को शीत ऋतु में बोया जाता है तथा इसमें पुष्पन ग्रीष्म ऋतु में होता है, परंतु बसंत गेहूं को बसंत ऋतु में बोया जाता है जिससे इसमें पुष्पन ग्रीष्म ऋतु में होता है। उन्होंने पाया कि शीत गेहूं के अंकुरित बीजों को निम्न ताप पर उपचारित करने पर यह बसंत गेहूं की तरह व्यवहार करते हैं। इससे सिद्ध होता है कि शीत गेहूं को पुष्पन के लिए कम ताप की आवश्यकता होती है। यह क्रिया को बसंतीकरण कहते हैं। बसंतीकरण की क्रिया का अध्ययन अनेक एक वर्षीय पादपों, उदाहरण सिकेले सीरियल, कुछ द्विवर्षीय पादप हेनबैन तक हाँ तथा कुछ बहुवर्षीय जैसे सेब में किया गया है। पुष्पन के लिए निम्न ताप की आवश्यकता बहुत से दिवस निरपेक्ष पादपों डे न्यूट्रल प्लांट जैसे पायरिथ्रियम, सेक्सीफ्रेगा, लाइकनिस इत्यादि में देखी गई है। इन सभी पादपों को पुष्पन के लिए निम्न तापमान की आवश्यकता होती है, परंतु पैटकर्स विंटर राई में पुष्पन के लिए निम्न ताप अति आवश्यक नहीं होता है। इस स्थिति में शीत उपचार पुष्पीकरण का समय कम कर देता है। बसंतीकरण की विधि, द प्रोसेस ऑफ वर्नलाइजेशन. इस क्रिया में शीतकालीन खाद्यान्नों में बीज अंकुरण के लिए पर्याप्त जल दिया जाता है। अंकुरण के लिए इन्हें 10 डिग्री से 12 डिग्री तापमान पर एक दो दिन रखते हैं। अब इन बीजों को 3 से 5 डिग्री पर रखा जाता है। तत्पश्चात इन्हें हिलाकर जल में भिगोकर सामान्य ताप पर लाया जाता है। शीत उपचार की समयावधि बीजों के लिए प्रजाति के अनुसार भिन्न भिन्न होती है। सामान्यतः यह 35 से 45 दिन तक का होता है। हेनसेल ने पाया कि माइनस चार डिग्री ताप पर बसंतीकरण असफल रहता है, परंतु 14 डिग्री ताप पर इनके अच्छे परिणाम प्राप्त होते हैं।
एक से साठ डिग्री सेंटीग्रेड तक का तापमान पुष्पन के लिए दिनों की संख्या कम करने में सहायक होते हैं, परंतु सात से पंद्रह डिग्री तापमान पर बसंतीकरण की दर कम हो जाती है। उद्दीपनों का अनुबोधन एवं संचरण, perception and transmission of stimulus. विभज्योतक कोशिकाएँ अर्थात सक्रिय रूप से विभाजनशील कोशिकाएँ बसंतीकरण के उद्दीपन का अनुबोधन करने वाले स्थल होते हैं, परसीव करने वाले स्थल होते हैं। वेलेंसीक ने पाया कि ल्यूनेरिया बाइंसिस की तरुण खुलने वाली पत्तियाँ तभी बसंतीकरण के उद्दीपन का अनुबोधन करती हैं जब उनकी कोशिकाएँ सक्रिय रूप से विभाजित हो रही हों। मेलचर्स के अनुसार हायोसाइमस में बसंतीकरण के उद्दीपन का स्थानांतरण रोपण द्वारा होता है। यदि हेनबेन के बसंतीकरण पादप की पर्ण अथवा स्तंभ को बसंतीकरण रहित पादप पर रोपित किया जाए तो बसंतीकरण पादप पर पुष्पन हो जाता है। उद्दीपन विशिष्ट नहीं होता, अर्थात यह दो विभिन्न पादप प्रजातियों के में किए गए रोपण से भी प्रभावशाली है। कोर्बोइजेक ने उद्यानिक चुकंदर यानी गार्डन बीट एवं लैंग एवं मेल्चर्स ने हेनबेन पर कार्य करते हुए पाया कि निम्न ताप उपचार के बाद उच्च ताप उपचार दिया जाता है तो पुष्पन त्वरित गति से नहीं होता। इस क्रिया को विवसंतीकरण डी वर्नलाइजेशन कहते हैं। बसंतीकरण के लिए दिए गए ताप से अधिक ताप देने से वसंती विवसंतीकरण होता है। अतः बसंतीकरण के लिए वांछित तापमान से कम कोई भी तापमान बसंतीकरण का तल बढ़ाता है तथा शीत उपचार के तुरंत बाद इससे अधिक ताप पर दिए गए उपचार से विवसंतीकरण होता है। सामान्यतः तीन से पाँच दिन का समय बसंतीकरण स्थिति को स्थायी रखने एवं विवसंतीकरण को रोकने में सहायक होते हैं। इसकी क्रियाविधि देखते हैं क्या होती है बसंतीकरण की क्रियाविधि संक्षेप में। बसंतीकरण की क्रिया को समझने के लिए विभिन्न मत दिए गए हैं। कायिक वृद्धि तथा जनन वृद्धि में विरोध पाया जाता है और किसी भी कारक द्वारा कायिक वृद्धि के दमन से पुष्पीकरण हो सकता है। शीत उपचार से कायिक वृद्धि रुक जाती है, जिससे जनन वृद्धि प्रभावी अधिक होती है। यह भी पाया गया है कि निम्न ताप उपचार के बाद उच्च ताप से विवसंतीकरण हो जाता है। इससे ये संकेत प्राप्त होता है कि शीत उपचार से बना उत्पाद अपना प्रभाव दिखाने से पहले ही उच्च ताप उपचार देने से अपचयित हो जाता है। यदि शीत उपचार के बाद पादपों को उच्च ताप नहीं दिया जाए तो बसंतीकरण का उत्पाद स्थायी होकर संचय होने लगता है, जो बाद में वर्णलिन में बदल जाता है। धन्यवाद।